सर, मेरी शादी को मात्र पंद्रह दिन हुए हैं, बट न्यूली मैरिड जैसा हमारे बीच कुछ भी नहीं है। हमारी फर्स्ट नाइट के दौरान मुझे ब्लीडिंग नहीं हुई थी, जिसकी वजह से मेरे हस्बैंड हर वक्त मुझे ताना कसते हैं और मुझ पर शक करते हैं। मैरिड लाइफ हेल होती जा रही है, वो समझना ही नहीं चाहते किसी बात को। क्या करूं? गुड इवनिंग डॉक्टर साहब।
जी गुड इवनिंग। क्या नाम है आपका और कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
सॉरी डॉक्टर, मैं अपना नाम और लोकेशन नहीं बताना चाहती हूँ, क्योंकि ये सिर्फ मेरी ही प्रॉब्लम नहीं बल्कि मुझे पर्सनली लगता है कि मेरे इस प्रॉब्लम से कई फीमेल खुद को कोरिलेट कर पाएंगी। और सर, मैं ये वीडियो अपने हस्बैंड को भी दिखाऊंगी, इसलिए अपना नाम और लोकेशन मैं डिस्क्लोज नहीं करना चाहती हूँ।
जी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कम्प्लीटली आपकी चॉइस है कि आपको अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज़ करनी है या नहीं। तो आ, क्या प्रॉब्लम है आपकी?
सर, मेरी शादी को मात्र पंद्रह दिन हुए हैं, बट न्यूली मैरिड जैसा हमारे बीच कुछ भी नहीं है। हमारी फर्स्ट नाइट के दौरान मुझे ब्लीडिंग नहीं हुई थी, जिसकी वजह से मेरे हस्बैंड हर वक्त मुझे ताना कसते हैं और मुझ पर शक करते हैं। I am confused कि अभी से ये हाल है तो आगे क्या होगा। मैरिड लाइफ हेल होती जा रही है, वो समझना ही नहीं चाहते किसी बात को। क्या करूं?
बिल्कुल सही कहा आपने और मैं आपकी बात से पूरी तरीके से इत्तेफाक रखता हूँ, क्योंकि प्रैक्टिस के दौरान भी कई ऐसे केसेस आते हैं जहाँ सिर्फ अज्ञानता के कारण रिश्ते टूट जाते हैं और उनमें ये प्रॉब्लम काफ़ी कॉमनली सामने आती है। अब पहले तो ये समझिए कि फर्स्ट इंटरकोर्स के दौरान ब्लीडिंग क्यों होती है। तो देखिए, फीमेल्स में एक थिन पीस ऑफ मेम्ब्रेन होती है जो कि वेजाइनल ओपनिंग को पार्शियली कवर करता है। ये मेम्ब्रेन कुछ लोगों में ड्यूरिंग फर्स्ट इंटरकोर्स ब्रेक हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लीडिंग होती है। बट इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं होता कि जिसको ब्लीडिंग नहीं हुई है वो वर्जिन नहीं है, क्योंकि हाइमन किसी भी वुमेन की Virginity को प्रूव करने के लिए नहीं होता। It's just a membrane जो कि कभी भी ब्रेक हो सकता है। खेल के दौरान ब्रेक हो सकता है, एक्सरसाइज है, डांसिंग है, साइकिलिंग है, हॉर्स राइडिंग के दौरान हो सकते हैं, मैस्टरबेशन के कारण हो सकते हैं, इवन यदि आप टैम्पन यूज़ करते हैं तो भी हो सकता है। तो ज़रूरी नहीं है कि फर्स्ट टाइम इंटरकोर्स के दौरान वर्जिन फीमेल्स ब्लीड करें। हो सकता है कि वो वर्जिन हो बट उनकी हाइमन ब्रेक हो गई हो या फिर सिंस बर्थ ही एब्सेंट हो। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि अपने पार्टनर पर बेवजह सिर्फ हाइमन के बेसिस पे डाउट करना बहुत ही गलत है। मैं आपसे यही कहूँगा कि अपने पार्टनर को समझाने की कोशिश करें, क्योंकि जब हम आई को वी में बदल देते हैं तो इलनेस भी वेलनेस में बदल जाता है। कहने का मतलब है कि अपने हस्बैंड को समझाइए कि वो अपनी इस मेंटल इलनेस से बाहर आएं और हैप्पी मैरिड लाइफ की वेलनेस की ओर कदम बढ़ाएं। हमारा ये वीडियो उन्हें ज़रूर दिखाएं ताकि वो भी समझ सकें कि वो कहाँ गलत हैं और अपनी गलती का सुधार कर सकें। साथ ही अपने व्यूअर्स से मैं यही कहूँगा कि किसी भी गलत मिथ को सही मान के अपने रिश्ते को बिखरने ना दें। ये बात हर व्यक्ति को समझनी है कि हाइमन का होना ना होना किसी भी वुमेन की Virginity का पैमाना नहीं होता। It's simply a big issue over a small tissue.
Ji thank you doctor साहब, मैं अपने हस्बैंड को आपकी वीडियो के माध्यम से समझाने की पूरी कोशिश करूंगी।